हेलो एवरीवन, आप सभी का CheezyCode में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Coroutines के बारे में बात करेंगे, देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग Coroutines को इंप्लीमेंट करते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि Coroutines की क्या नीड है। तो शुरू करते हैं हमारा लेक्चर। तो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि जब भी हम कोई एप्लीकेशन रन करते हैं तो हमारे लिए एक प्रोसेस क्रिएट होता है। उस प्रोसेस के अंदर हमारे पास एक thread होता है जिसके अंदर हमारा सारा कोड एग्जीक्यूट होता है। तो इसको आप main thread भी कह सकते हो, या एंड्रॉइड के केस में या किसी जीयूआई एप्लीकेशन के केस में इसको आप यूआई thread भी कह सकते हो। तो जितना भी हमारा कोड एग्जीक्यूट होता है वो इस यूआई thread पे ही होता है, मतलब इस main thread पे ही होता है। तो स्टेप बाय स्टेप यानी सिक्वेंशियल वे में हमारा कोड एग्जीक्यूट होता है। तो इसका एक example देखते हैं। तो ये मैंने एक सिंपल प्रोजेक्ट क्रिएट किया है जहाँ पे मेरे पास एक टेक्स्ट व्यू और एक बटन है। तो जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो इसका काउंटर जो है वो इंक्रीमेंट होगा। उसके लिए यहाँ पे मैंने मेन एक्टिविटी भी सिंपल सा कोड लिखा है अपडेट काउंटर नाम का। जैसे आप बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा काउंटर जो है वो इंक्रीमेंट होता रहेगा। तो इसको मैं रन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप रन हो चुकी है। अब जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा काउंटर अपडेट हो रहा है। तो यहाँ पे मैं कुछ लॉग स्टेटमेंट्स ऐड कर देता हूँ जिससे हम प्रूव कर पाएंगे कि ये जो कोड है हमारा ये main thread पे एग्जीक्यूट हो रहा है। तो ये मैंने एक सिंपल लॉग स्टेटमेंट लगाई है, जो भी हमारे करंट thread का नेम है वो यहाँ पे ये लॉग करेगा। इसी को कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे बटन क्लिक पे भी लगाते हैं इससे। तो इसको रन करते हैं और यहाँ पे मैं अपना लॉग केट ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप रन हो चुकी है और यहाँ पे आप इसका लॉग स्टेटमेंट देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमारा कोड एग्जीक्यूट हुआ है ये हमारा main thread पे एग्जीक्यूट हुआ है। तो अगर मैं यहाँ पे बटन क्लिक भी करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे main thread आएगा। तो ये जो हमारे बटन का इवेंट हैंडलर है वो भी हमारा main thread पे ही एग्जीक्यूट हो रहा है। तो जैसे जैसे मैं इस बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो हमारा एक रिपल इफेक्ट भी आ रहा है, मतलब हमारी यूआई भी अपडेट हो रही है, मतलब यूआई अपडेट का जो कोड है वो भी हमारा main thread पे एग्जीक्यूट हो रहा है और ये जो बटन का क्लिक हैंडलर है वो भी हमारा main thread पे एग्जीक्यूट हो रहा है। तो इन शॉर्ट जितना भी कोड है हमारा ये हमारा main thread पे एग्जीक्यूट हो रहा है। तो देखते हैं main thread behind the scenes किस तरीके से एग्जीक्यूट होता है। तो सपोज ये मेरे पास एक main thread है, तो जितनी भी इंस्ट्रक्शंस होती है हमारी वो वन बाय वन इस पर एग्जीक्यूट होती हैं। तो एंड्रॉइड में हमारे पास एक कॉन्सेप्ट होता है Looper का और उसके साथ हमारे पास एक Message queue होती है। तो ये Looper क्या करता है, ये हमारे Message queue पे एक नज़र लगाए बैठा रहता है, मतलब इस पर एक टकटकी लगाए बैठा रहता है कि जैसे इस पर कोई मैसेज आएगा तो वो उसको लेगा और उसको हमारे main thread पे एग्जीक्यूट कर देगा। तो अगर आप कोई बटन क्लिक करते हैं या कोई और इवेंट करते हैं या अगर आपको यूआई अपडेट करनी है तो उसके जितने भी टास्क होते हैं वो हमारी Message queue में ऐड हो जाते हैं। तो Looper क्या करता है, हमारे इस टास्क को पकड़ता है और उसको main thread पे एग्जीक्यूट कर देता है। फिर वो दूसरा टास्क लेता है और उसको main thread पे पास कर देता है, main thread उसको एग्जीक्यूट कर देता है। तो ये जितना भी काम हो रहा होता है हमारा ये सिक्वेंशियली एग्जीक्यूट हो रहा होता है, मतलब पहले टी वन होगा फिर टी टू होगा एंड सो ऑन। तो इस तरीके से ये जो टास्क है हमारे ये हमारे main thread पे एग्जीक्यूट हो रहे होते हैं with the help of Looper. तो ये जो हमारा Looper होता है ये इन्फानाइट लूप में रन हो रहा होता है, ये यहाँ से टास्क निकालेगा और main thread को दे देगा। सिमिलरली जितने भी मेरे यूआई के टास्क होते हैं, फॉर एग्जांपल मेरा कोई लोडर चल रहा है या कोई मेरा एनिमेशन है या आपने बटन पे क्लिक किया तो उसकी वजह से एक रिपल इफेक्ट आया है, तो उसके जितने भी टास्क होते हैं वो भी हमारे Message queue में ऐड होते रहते हैं जिससे वो हमारे main thread पे एग्जीक्यूट हो पाएँ। तो सपोज़ ये जो टी टू और टी फोर हैं ये मेरी यूआई को अपडेट करने के लिए टास्क हैं, मतलब इनके अंदर कुछ ऐसा कोड लिखा हुआ है जो हमारी यूआई को अपडेट करेगा, तो ये भी हमारे main thread पे एग्जीक्यूट होते हैं। तो इस तरीके से जो हमारे यूआई के टास्क हैं वो भी हमारे main thread पे एग्जीक्यूट होते हैं। और ये जितना भी कोड एग्जीक्यूट होता है हमारा ये हमारा सिक्वेंशली होता है, मतलब पहले ये वाला टास्क रन होगा फिर ये वाला टास्क रन होगा एंड सो ऑन।
अब यहाँ पे पंगा ये आ जाएगा, अब सपोज टी थ्री जो है वो मेरा ज़्यादा टाइम ले लेता है तो हमारी यू आई अपडेट नहीं होगी, और अगर हमारी यू आई अपडेट नहीं होगी तो हमारे यूज़र को लगेगा कि हमारी ऐप जो है वो फ्रीज़ हो चुकी है। तो अगर इस तरीके का हमारा यूज़र एक्सपीरियंस होगा कि हमारी ऐप जो है वो फ्रीज़ हो जाती है या हैंग हो जाती है, तो यूज़र हमारी ऐप को छोड़ के भाग जाएंगे। तो हम चाहते हैं कि जितने भी टास्क हैं हमारे जो हमारे main thread पे एग्जीक्यूट होंगे वो लॉन्ग रनिंग ना हो, मतलब वो ज़्यादा टाइम ना लें, वो क्विकली एग्जीक्यूट हो जाए, जिससे हमारी यूआई जो है वो कंटिन्यूसली अपडेट होती रहे। तो इसका एक example देखते हैं, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से हमारी यूआई जो है वो हैंग हो जाती है। को कोलैप्स कर देते हैं अभी के लिए, और यहाँ पे एक फंक्शन डिफाइन करता हूँ। तो ये मैंने एक सिंपल फंक्शन डिफाइन किया, ये हमारा एक लॉन्ग रनिंग टास्क है। इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, एक सिंपल फॉर लूप लगाया मैंने जो हमारा वन से शुरू होगा और इस नंबर तक जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पे एक बटन लगा देते हैं। तो ये मैंने एक सिंपल बटन डिफाइन किया है, इस पर मैं यहाँ पे ऑन क्लिक लगा देता हूँ और यहाँ पे लिखता हूँ do action. Alt enter press करता हूँ यहाँ पे मैं, और इस फंक्शन को क्रिएट कर लेंगे अपनी एक्टिविटी के अंदर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे लिए एक फंक्शन क्रिएट हो चुका है। इसके अंदर मैं इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करा दूंगा, एग्जीक्यूट लॉन्ग रनिंग टास्क। तो जैसे आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो हमारा ये फंक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो देखते हैं इसका क्या इंपैक्ट होगा। तो जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मली अपडेट हो रहा है हमारा। तो अगर मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी देर के लिए जो हमारा एनिमेशन है वो फ्रीज हो जाता है। अगर मैं दोबारा इस पर क्लिक करता हूँ और दोबारा इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारा काउंटर अपडेट नहीं हो रहा है और यहाँ पे डायरेक्टली हमारे पास नाइन आ रहा है। दोबारा से करके दिखाता हूँ ये। जैसे मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ और इस बटन पे क्लिक करते हैं दोबारा से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काउंटर जो है वो हमारा थोड़ी देर के लिए रुक जाता है, क्योंकि जो हमारा main thread है उस पर वो एक लॉन्ग रनिंग टास्क एग्जीक्यूट कर रहा है। मतलब ये एक सिंपल फंक्शन है जो मैंने यहाँ पे डिफाइन किया है, वो इसको रन करने में लग जाता है। अब ये जो हमारा टास्क है ये थोड़ा सा टाइम ले लेता है, तो आगे के जो टास्क है हमारे वो रुक जाते हैं। तो सेम वही कॉन्सेप्ट है कि ये जो हमारा टी थ्री वाला टास्क है अगर ये ज़्यादा टाइम ले लेगा तो हमारी यू आई जो है वो अपडेट नहीं होगी, तो हमारे यूज़र का जो एक्सपीरियंस है वो ख़राब हो जाएगा, मतलब हमारा main thread जो है वो बिजी हो जाएगा, तो हमारी यूआई अपडेट नहीं होगी और वो हम चाहते नहीं है। तो इसके लिए हमारे पास एक सोल्यूशन आता है जो है Threads का। तो देखते हैं Threads किस तरीके से काम करते हैं। तो इसको यहाँ से कोलैप्स कर देते हैं। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, एक नया thread क्रिएट करेंगे, मतलब हमारे प्रोसेस के अंदर एक नया thread क्रिएट कर देंगे और उस thread के अंदर हमारा ये वाला फंक्शन एग्जीक्यूट होगा। तो जो हमारा main thread है वो हमारा इस लॉन्ग रनिंग टास्क को एग्जीक्यूट नहीं करेगा, जो हमने एक नया thread बनाया है वो इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करेगा। तो यहाँ पे मैं एक thread क्रिएट करता हूँ। तो इस तरीके से हम लोग एक thread क्रिएट करते हैं और यहाँ पे मैं पास करूँगा स्टार्ट इक्वल टू ट्रू। तो इससे जो हमारा thread है वो डायरेक्टली रन हो जाएगा और यहाँ पे इसकी बॉडी पास कर देते हैं। तो इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो एक बार दोबारा से बताता हूँ कि यहाँ पे क्या हो रहा है। तो जैसे आप इस बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके लिए एक नया thread क्रिएट होगा, उस thread के अंदर आप इस फंक्शन को एग्जीक्यूट करेंगे तो आपका main thread जो है वो फ्री हो जाएगा। तो ये वाला जो हमारा लॉन्ग रनिंग टास्क है वो हमारा उस thread पे एग्जीक्यूट होगा जो हमने नया बनाया है। तो इसको रन करके देखते हैं क्या इंपैक्ट आता है इसका।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप जो है वो सक्सेसफुली रन हो चुकी है। अब अगर मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नॉर्मल रिपल इफेक्ट आ रहा है। अगर मैं दोबारा इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं काउंटर भी हमारा ईजिली अपडेट हो रहा है। तो इस तरीके से हम लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं कि अगर हमारा कोई लॉन्ग रनिंग टास्क है तो उसके लिए हम लोग एक नया थ्रेड बना देते हैं और उसके अंदर उस फंक्शन को एग्जीक्यूट करते हैं। तो Coroutine से पहले जितने भी हमारे टास्क थे उनको हम लोग background thread पे एग्जीक्यूट कर रहे थे, जैसे कि हमारी नेटवर्क कॉल हो गई या हमारा डेटाबेस वाला ऑपरेशन था, वो जितने भी हमारे ऑपरेशन थे उनको हम लोग background thread पे एग्जीक्यूट कर रहे थे। तो Threads भी एक अच्छा सॉल्यूशन है जिसके थ्रू अभी तक हम लोग कोड लिख रहे थे। बट Threads वाली इंप्लीमेंटेशन में भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, जैसे कि Threads जो होते हैं वो लिमिटेड क्वांटिटी में ही आप बना सकते हैं, क्योंकि ये हमारे ओएस लेवल के Threads होते हैं तो ये ज़्यादा स्पेस लेते हैं। मतलब एक thread जो है वो लगभग दो एम बी के अराउंड लेता है। तो ये आपके सिस्टम पे डिपेंड करेगा कि आपका सिस्टम कितने Threads बना सकता है। तो ये एक लिमिटेशन है जो कि Threads के साथ आती है। और Threads पे जो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग होती है वो भी थोड़ी सी मुश्किल होती है। तो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग से ये मतलब है कि आपने थोड़ा सा जो कोड है वो आपने background thread पे एग्जीक्यूट किया है, अब आप चाहते हैं कि जो मेरा बचा हुआ कोड है वो मैं main thread पे एग्जीक्यूट करूँ, तो यहाँ पे आपको कॉन्टेक्स्ट स्विच करना पड़ेगा कि आप पहले background thread पे एग्जीक्यूट कर रहे थे, बट आप चाहते हो कि जो आपका बचा हुआ कोड है वो आप main thread पे एग्जीक्यूट करो, तो इसको हम लोग कॉन्टेक्स्ट स्विच कहते हैं। तो ये जो thread की स्विचिंग होती है, मतलब ये जो कॉन्टेक्स्ट का स्विच होता है, ये थोड़ा सा मुश्किल होता है Threads के केस में। तो इन्हीं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमारे पास Coroutines हैं। तो देखते हैं Coroutines को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो एक बार वापस स्लाइड्स पे चलते हैं। तो अगर सॉल्यूशन की बात करें तो जावा में हमारे पास कोई सॉल्यूशन नहीं है, जावा में हमारे पास Threads ही अवेलेबल होते हैं, तो हम सिर्फ Threads का यूज़ कर सकते हैं। बट हम लोग यहाँ पे Kotlin का यूज़ कर रहे हैं, तो Kotlin में हमारे पास Coroutines हैं जिसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो Coroutines क्या हैं? Coroutines आपके thread की तरह ही काम करते हैं, बट वो Threads नहीं है, इसलिए इन्हें लाइट वेट Threads कहा जाता है, क्योंकि ये thread का बिहेवियर जो है उसको मिमिक करते हैं, मतलब उसकी तरह बिहेव करने की कोशिश करते हैं, बट ये Threads नहीं है। तो Coroutines जो है हमारे वो Threads के ऊपर काम करते हैं, मतलब Threads के ऊपर हमने एक फ्रेमवर्क लिख दिया है, हम उस फ्रेमवर्क से इंटरेक्ट करते हैं और वो फ्रेमवर्क जो है वो बिहाइंड द सीन्स Threads के साथ इंटरेक्ट करता है। तो ये जो Coroutines का फ्रेमवर्क है ये हमें Kotlin ने प्रोवाइड किया है, जावा में इस तरीके का कोई फ्रेमवर्क नहीं है। तो इस तरीके से ये Coroutines काम करते हैं। तो अगर इसे सिंपल शब्दों में बोलूँ तो Coroutines जो हैं वो प्रोग्रामर्स नहीं बनाए हैं, ये बिहाइंड द सीन्स Threads का यूज़ करते हैं। हम लोग डायरेक्टली Threads का यूज़ नहीं करेंगे, हम इन Coroutines का यूज़ करेंगे क्योंकि ये हमारी लाइफ थोड़ी सी ईजी बना देते हैं। तो देखते हैं Coroutines कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो Coroutines डिफाइन करने के लिए हमें दो चीज़ें चाहिए होती हैं, Coroutine Scope और Coroutine Context। तो अगर इन्हें सिंपल शब्दों में बताने की कोशिश करूँ तो जो स्कोप होता है हमारा वो हमारे Coroutines का लाइफ टाइम डिफाइन करता है, और ये जो कॉन्टेक्स्ट होता है वो हमें ये बताता है कि किन Threads पे हमारा Coroutine एग्जीक्यूट होगा। तो सिंपल ये दो कॉन्सेप्ट हैं। स्कोप जो है वो हमारा लाइफ टाइम बताता है, मतलब हमारे Coroutines का कितना लाइफ टाइम होगा वो हमारे स्कोप से डिफाइन होता है। तो जितने भी हमारे Coroutines लॉन्च होते हैं वो एक पर्टिकुलर स्कोप में लॉन्च होते हैं, और कॉन्टेक्स्ट जो है वो हमें ये बताता है कि किन Threads पे हमारा Coroutine लॉन्च होगा।
तो इनको वन बाय वन देखते हैं। तो स्कोप क्या करता है, आपके लिए एक बाउंड्री डिफाइन करता है। तो इस तरीके से हमारे पास एक बाउंड्री होगी, इस बाउंड्री के अंदर ही हमारे Coroutines लॉन्च होंगे। तो ये मेरे डिफरेंट Coroutines हैं और ये एक पर्टिकुलर स्कोप के अंदर लॉन्च हुए हैं। तो इस तरीके से डिफाइन करने का क्या बेनिफिट है, मतलब ये स्कोप डिफाइन करने का क्या बेनिफिट है, तो इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तो मेरी एंड्रॉयड एप्लीकेशन के अंदर डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि हमारी एक्टिविटी हो गई, फ्रैगमेंट्स हो गए, व्यू मॉडल्स हो गए। उन सबका एक लाइफ टाइम है कि एक एक्टिविटी से अगर आप दूसरी एक्टिविटी पे जाते हो तो जो आपकी पहली वाली एक्टिविटी है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है। सिमिलरली हमारे फ्रेगमेंट्स हैं, उनकी भी एक लाइफ साइकिल है, व्यू मॉडल्स हैं, उनकी भी एक लाइफ साइकिल है। तो जैसे ही वो हमारे कंपोनेंट्स डिस्ट्रॉय होंगे तो हम चाहते हैं कि उसके अंदर के जितने भी Coroutines हैं वो भी अपने आप कैंसिल हो जाएँ। तो हम क्या करेंगे, ये जो स्कोप है हमारा उसको हम उस कॉम्पोनेंट के साथ जोड़ देंगे। तो जैसे ही वो वाला कॉम्पोनेंट हमारा डिस्ट्रॉय होगा तो ये जो Coroutine Scope के अंदर जितने भी आपके Coroutines होंगे वो अपने आप कैंसिल हो जाएंगे। तो ये ऑटोमेटिकली हैंडल हो जाएगा। तो ये बेनिफिट है स्कोप डिफाइन करने का। तो स्कोप बेसिकली आपका एक लाइफ टाइम डिफाइन करते हैं बेस्ड ऑन सम कॉम्पोनेंट। तो बेसिकली स्कोप जो है वो हमें एक तरीका प्रोवाइड करते हैं कि इसके अंदर जितने भी Coroutines हैं उनको हम लोग वन गो में कैंसिल कर सकते हैं या उनके लिए वेट कर सकते हैं। तो हम चाहे तो इनको वन गो में कैंसिल भी कर सकते हैं या इनके लिए वेट कर सकते हैं जब तक ये कंप्लीट नहीं हो जाते। तो इस तरीके से हम लोग स्कोप का यूज़ करते हैं। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो जितने भी Coroutines होंगे हमारे वो एक पर्टिकुलर स्कोप के अंदर ही स्टार्ट होंगे, जिससे उसका हम लोग लाइफ टाइम डिफाइन कर सकें। अब बात करते हैं Coroutine Context की। तो Coroutine Context जो है वो बेसिकली हमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि कौन से Threads में हमारा ये Coroutine एग्जीक्यूट होगा। तो इस तरीके से हम लोग स्कोप और कॉन्टेक्स्ट डिफाइन करते हैं। तो अगर इसको समराइज़ करूं, जो हमारा स्कोप होता है वो हमारे इस Coroutine का लाइफ टाइम डिफाइन करता है, और ये जो कॉन्टेक्स्ट होता है हमारा ये हमें ये बताता है कि कौन से Threads पे हमारा ये Coroutine एग्जीक्यूट होगा। तो आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं Dispatchers क्या होते हैं। तो अभी मैंने बताया था कि जो हमारे Coroutines होते हैं वो बिहाइंड द सीन्स हमारे Threads को यूज़ कर रहे होते हैं। तो डिस्पैचर जो है वो बेसिकली एक तरीका है जिसके थ्रू आप ये डिफाइन करते हो कि भैया ये कुछ सेट ऑफ Threads हैं, इन्हीं पे ही हमारे ये Coroutines को लॉन्च करना। तो ये जो डिस्पैचर वर्ड है उससे आप समझ सकते हो कि आप अपने Coroutines को डिस्पैच कर रहे हो Threads पे, जिससे वो एग्जीक्यूट हो पाए। तो ये हमारे पास कुछ प्री डिफाइंड Dispatchers हैं जो हमारा थ्रेड पूल डिफाइन करते हैं। तो आईओ ऑपरेशन करने के लिए हमारे पास एक थ्रेड पूल है, उसी में से हम लोग थ्रेड का यूज़ करेंगे। सिमिलरली अगर हमें main thread पे अपना Coroutine लॉन्च करना है तो ये हमारे पास Dispatchers डॉट मेन है। सिमिलरली हमारे पास एक डिफ़ॉल्ट डिस्पैचर है। तो डिस्पैचर बेसिकली आपका एक थ्रेड पूल होता है जो ये बताता है कि भैया ये सेट ऑफ Threads हैं, इन्हीं पे आपको Coroutines को एग्जीक्यूट करना है। तो आईओ ऑपरेशन के लिए हमारे पास ये वाला थ्रेड पूल है, मेन पे अगर हमें एग्जीक्यूट करना है तो हमारा ये वाला थ्रेड पूल है। सिमिलरली डिफ़ॉल्ट के लिए हमारे पास ये Dispatchers डॉट डिफ़ॉल्ट है। तो इस तरीके से हम लोग इन Dispatchers का यूज़ करते हैं। तो इस वर्ड पे आपको ध्यान देना है, Dispatchers क्या करते हैं, आपके Coroutines को डिस्पैच करते हैं Threads पे, जिससे वो एग्जीक्यूट हो पाए। मतलब आप डिस्पैच कर रहे हो इन Coroutines को जिससे वो इन Threads पे एग्जीक्यूट हो पाए। तो हमारे पास कुछ सेट ऑफ Threads हैं जिनको हमने कैटेगराइज कर रखा है कि अगर आईओ ऑपरेशन होगा तो मैं Dispatchers डॉट आई ओ का यूज़ करूँगा, अगर मुझे कुछ main thread पे एग्जीक्यूट करना है तो मैं Dispatchers डॉट मेन का यूज़ करूँगा, या मेरे पास एक डिफ़ॉल्ट डिस्पैचर भी है तो मैं उसका भी यूज़ कर सकता हूँ। तो इस तरीके से हमारे पास थ्रेड पूल है।
जिस पे हमारे Coroutines एग्जीक्यूट होते हैं। तो इन Dispatchers का यूज़ करके हम लोग कॉन्टेक्स्ट डिफाइन करते हैं। तो इसको example के थ्रू भी समझते हैं। तो वापस कोड पे चलते हैं। तो Coroutines को इंप्लीमेंट करने के लिए मैंने ये दो डिपेंडेंसी ऐड करी है अपनी ग्रेडल फाइल में। तो ये हमारी कोर वाली लाइब्रेरी है और ये एंड्रॉयड स्पेसिफिक है। तो यहाँ पे Coroutine बना के देखते हैं। तो इस कोड को मैं ऐसे रिमूव कर देता हूँ और यहाँ पे Threads की जगह Coroutines इंप्लीमेंट करते हैं। तो हमें यहाँ पे स्कोप चाहिए और कॉन्टेक्स्ट चाहिए जिससे हम Coroutine लॉन्च कर पाएँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Coroutine Scope. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मुझसे कॉन्टेक्स्ट मांग रहा है कि मुझे यहाँ पे एक कॉन्टेक्स्ट पास करना है कि किस thread पे हमारा कोड एग्जीक्यूट होगा। तो यहाँ पे मैं Dispatchers का यूज़ करूँगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Dispatchers डॉट आई ओ और इसके अंदर हमारे पास एक लॉन्च मेथड होता है जो हमारी मदद करता है Coroutine को लॉन्च करने के लिए। तो यहाँ पे मैं एक लॉग स्टेटमेंट लगा देता हूँ और इसके अंदर भी thread की इन्फॉर्मेशन लॉग कराते हैं। तो इस तरीके से हम लोग Coroutine लॉन्च करते हैं। तो जिस तरीके से हमारे पास प्री डिफाइंड Dispatchers हैं तो सेम उसी तरीके से हमारे पास प्री डिफाइंड स्कोप्स भी हैं जो हमारे एक पर्टिकुलर कंपोनेंट के साथ जुड़े होते हैं। तो एक हमारे पास ग्लोबल स्कोप है जो हमारी पूरी एप्लीकेशन के साथ जुड़ा होता है। तो इसके थ्रू हम एक Coroutine लॉन्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ लॉन्च और यहाँ पे हमें एक कॉन्टेक्स्ट पास करना होगा। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Dispatchers डॉट मेन और यहाँ पे मैं एक लैम्डा फंक्शन डिफाइन करूँगा जो हमारे Coroutine की बॉडी होगी। मतलब जो भी कोड हम उस Coroutine पे एग्जीक्यूट करना चाह रहे होंगे वो हम इस लैम्डा फंक्शन के अंदर लिखेंगे। तो इस पर भी हम लोग एक लॉग स्टेटमेंट लगा देते हैं। तो इस तरीके से आप लोग डिफरेंट Coroutines लॉन्च कर सकते हैं। तो सिंपल तरीका है, ये हमने स्कोप डिफाइन किया है। सिमिलरली हमारे पास यहाँ पे ग्लोबल स्कोप है जो हमारी एप्लीकेशन के साथ जुड़ा हुआ है। सिमिलरली हमारे पास एक मेन स्कोप भी होता है जो हमारी मेन एक्टिविटी के साथ जुड़ा होता है। तो ये हमारे पास मेन स्कोप है। तो अगर मैं इस पर कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा मेन स्कोप है जो हमारी इस एक्टिविटी के साथ जुड़ा होता है। तो इसका भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो सेम वही चीज़ करेंगे यहाँ पे भी। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ डॉट लॉन्च और इसके अंदर हम लोग अपना कॉन्टेक्स्ट पास करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ Dispatchers डॉट डिफ़ॉल्ट और यहाँ पे हम लोग अपना लैम्डा एक्सप्रेशन पास करेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे इसको लॉक करा लेते हैं। तो आगे वाली वीडियोस में हम लोग और स्कोप्स के बारे में बात करेंगे, जैसे कि हमारे पास व्यू मॉडल स्कोप है, लाइफ साइकिल स्कोप है। सिमिलरली हमारे पास डिफरेंट फंक्शंस हैं Coroutines लॉन्च करने के लिए, जैसे ये लॉन्च फंक्शन है, एक हमारे पास एसिंक फंक्शन होता है। तो अभी के लिए इसको रन करके देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप जो है वो सक्सेसफुली रन हो चुकी है। तो अगर मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो हमारे तीन Coroutines लॉन्च होंगे। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं। तो अभी के लिए यहाँ पे कुछ और इन्फॉर्मेशन ऐड कर देते हैं जिससे आप इसको डिस्टिंग्विश कर पाएँ। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे वन टू थ्री ऐड कर दिया है। इसको दोबारा से रन करते हैं। तो दोबारा से मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं। ये वाली जो लाइन है हमारी वो इसके थ्रू प्रिंट हुई है, मतलब ये हमारा आईओ thread है। सिमिलरली हमारा थर्ड वाला Coroutine है जो हमने इसके थ्रू प्रिंट करवाया है, ये हमारा डिफ़ॉल्ट डिस्पैचर है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेकंड वाला जो है वो हमने main thread पे एग्जीक्यूट किया था, इसलिए यहाँ पे मेन लिखा रहा है। तो इस तरीके से आप डिफरेंट Coroutines लॉन्च कर सकते हैं जो कि आपके डिफरेंट Threads पे एग्जीक्यूट होंगे। तो इस वीडियो में हमने सिर्फ बेसिक्स के बारे में बात करी कि किस तरीके से हम लोग Coroutine बनाते हैं। तो आगे वाली वीडियोज़ में हम लोग स्कोप के बारे में और भी बात करेंगे, कॉन्टेक्स्ट के बारे में और भी बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ घुट घुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.